नमस्कार, आप देख रहे हैं Sitapur Times, मैं अभिषेक शुक्ला। आज मैं ऐसी एक ऐसी कहानी लेकर आया हूं जो कि विधानसभा चुनाव को लेकर के है और विधानसभा चुनाव में इस बार क्या कुछ होने वाला है उन सभी बातों पर चर्चा करेंगे। आइए चलते हैं कहानी की तरफ। बात करते हैं सीतापुर की विधानसभा से सिधौली की, जहां पर लगातार कई वर्षों से, अगर हम कहें कि आज़ादी के बाद से जब से ये सीट अपने परिसीमन में आई है तब से लेकर के अब तक यहाँ पर सपा, बसपा और कांग्रेस का ही कब्जा रहा है। भाजपा ने 1980 में एक बार जीत हासिल की थी। सीतापुर की सिधौली सीट सुरक्षित सीट है। इस विधानसभा सीट की अगर संख्या की बात करें तो एक सौ बावन है। इस सीट पर लंबे समय से सपा और बीएसपी का कब्जा बना हुआ है। साल सत्रह में चुनाव हुए। विधानसभा चुनाव में बीएसपी के डॉक्टर हरगोविंद भार्गव ने सपा के मनीष रावत को महज पच्चीस सौ दस वोटों से हरा दिया। मनीष रावत 2012 में हुए विधानसभा चुनाव में जीते थे। यूपी में सात चरणों में वोटिंग होनी है। तेईस फरवरी यानी कि चौथे चरण में सीतापुर में सीतापुर की सभी विधानसभाओं में मतदान होना है। इस विधानसभा सीट पर लगभग 2007 के पहले श्यामलाल रावत का कब्जा था, लेकिन साल था 2007, उस समय के बसपा के प्रत्याशी इंजीनियरिंग फार्मूले से लगातार पांच बार के विधायक श्यामलाल रावत को हराकर विधानसभा सीट पर जीत हासिल की। वो यहाँ से बसपा के विधायक बने। इसके बाद 2017 में भाजपा और सपा को पीछे छोड़ते हुए बसपा ने इस सीट पर फिर कब्जा कर लिया। मोदी लहर में भी 2017 में बसपा के नेता डॉक्टर हरगोविंद भार्गव ने इस पर जीत हासिल की। भाजपा इस सीट पर सिर्फ एक बार चुनाव जीत सकी है। 2017 के विधानसभा चुनाव में बसपा और सपा के बीच कांटे की टक्कर हुई थी। बसपा के हरगोविंद भार्गव ने सपा के मनीष रावत को मात्र पच्चीस दस वोटों से हराया था। इसमें बसपा को लगभग तैंतीस पॉइंट चौहत्तर प्रतिशत वोट मिला था, वहीं सपा को बत्तीस पॉइंट छियासठ प्रतिशत वोट मिला था। वहीं भाजपा के उम्मीदवार रामबख्श रावत को उनतीस पॉइंट तिरसठ वोट मिला था। इस सीट पर जाति समीकरण क्या है उस पर भी चर्चा कर लेते हैं। बात करते हैं जाति समीकरण की, तो यहाँ पर रावत बिरादरी, अगर हम दलित बिरादरी की बात करें तो लगभग पचासी हज़ार वोटर है। यादव बिरादरी बावन हज़ार है, गौतम चालीस हज़ार, ब्राह्मण उनतालीस हज़ार, मुस्लिम सैंतीस हज़ार, ठाकुर बीस हज़ार और अन्य लगभग सत्तर हज़ार। अगर हम कुल मतदाताओं की बात करें तो लगभग तीन लाख उनतीस हज़ार एक सौ पचासी कुल मतदाता हैं, जिसमें एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ साठ पुरुष वोटर हैं, एक लाख इक्यावन हज़ार छः सौ पच्चीस महिला वोटर हैं। अगर हम बात करें इस विधानसभा सीट की मुद्दे की, तो यहाँ पर सबसे बड़ी सबसे बड़ा मुद्दा किसान मंडी का न होना।
खराब सड़कें, बेहाल यातायात व्यवस्था, ये यहाँ की प्रमुख मुद्दे हैं। सन उन्नीस सौ बावन में यहाँ पहली बार चुनाव हुआ, तब इस सीट को सिधौली पश्चिम कहा जाता था। तीन यहाँ तब तीन प्रत्याशी कांग्रेस के ताराचंद माहेश्वरी, बैजूराम और प्रज्ञा सोशलिस्ट पार्टी के कन्हैया लाल विधायक बने थे। कांग्रेस के ताराचंद और बैजूराम ने उन्नीस सौ सत्तावन में जीत हासिल की। 2007 में बसपा के हरिगोविंद भार्गव यहाँ से जीत हासिल किए थे। आइए अब बात करते हैं कि उन्नीस सौ सत्तावन से ले उन्नीस आइए अब बात करते हैं उन्नीस सौ सत्तावन से लेकर के अब तक के विधायक। साल उन्नीस सौ सत्तावन में कांग्रेस से ताराचंद माहेश्वरी ने जीत हासिल की। वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में एम दीन बीजेएस से जीत हासिल की। साल उन्नीस सौ उनहत्तर में कांग्रेस से श्यामलाल रावत ने जीत हासिल की। साल उन्नीस सौ चौहत्तर में कांग्रेस से श्यामलाल रावत ने जीत हासिल की। साल उन्नीस सौ सतहत्तर में जेएनपी से गणेश लाल चौधरी ने जीत हासिल की। साल 1980 में भाजपा के रामलाल राव रामलाल ने जीत हासिल की। साल उन्नीस सौ पचासी में कांग्रेस से वही रामलाल जो पिछले चुनाव में यानी कि 1980 में भाजपा से लड़े थे, वही कांग्रेस में शामिल हो गए और उन्होंने जीत हासिल की। साल उन्नीस सौ नवासी में फिर से जेडी से यानी कि जनता दल से श्यामलाल रावत ने जीत हासिल की। फिर उन्नीस सौ इक्यावन में उन्नीस सौ सॉरी उन्नीस सौ इक्यानवे में श्यामलाल रावत ने जेपी के पार्टी से चुनाव लड़कर यहाँ से जीत हासिल की। फिर उन्नीस सौ तिरानबे में सपा के श्यामलाल रावत यहाँ से चुनाव लड़े और वो पुनः जीते। उन्नीस सौ छियानबे में श्यामलाल रावत जीते। उन दो हज़ार दो में पुनः श्यामलाल रावत जीते। फिर बारी आई सन 2007 की। समीकरण बदला और यहाँ से सोशल इंजीनियरिंग के फार्मूले से डॉक्टर हरगोविंद भार्गव ने बसपा के टिकट से चुनाव जीता। साल 2012 में मनीष रावत चुनाव जीते, पुनः हरगोविंद भार्गव ने सत्रह में जीत हासिल की। यहाँ से अब तक सिर्फ।